हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, बेसिकली इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले अगेन RELIANCE इंडस्ट्री के बारे में। यस दोस्तों, RELIANCE इंडस्ट्री के बारे में आप सभी लोगों को पता है कि अच्छा खासा ऑलरेडी हम लोग को भागते हुए देखने को मिला, मतलब लगभग 800 के करीब आ चुका था अप्रॉक्सीमेटली हम लोग कह सकते थे, एग्जैक्टली नहीं, एंड लगभग 2400 तक तो गया था। सो उसके बाद 2400 के बाद अभी 1900 के रेंज में हम लोग को देखने को मिल रहा है, 1900 2000 के रेंज में। सो ये गिरावट के पीछे की वजह आप सभी लोगों को पता है, अमेजॉन, फ्यूचर रिटेल केस चल रहा है, आर्बिट्रेटिंग, सिंगापुर, सब कुछ आप लोगों को पता है। सो दोस्तों, यहाँ पे और एक दूसरी थोड़ी सी यहाँ पे अपडेट आ चुकी है, जिसके वजह से हम लोग कह सकते हैं कि RELIANCE इंडस्ट्री को अभी थोड़ा सा एक यहाँ पे दूसरा झटका भी यहाँ पे हम लोगों को लगते हुए देखने को मिल रहा है। मैं वापस कह रहा हूँ दोस्तों, ये चीज़ें आप लोगों को समझ में आनी चाहिए कि कभी भी कोई भी कंपनी से रिलेटेड अगर नेगेटिव न्यूज़ आती है तो उस चीज़ का इंपॉर्टेंस कितना है। मैंने वर्ड यूज़ किया इससे पहले भी, मटेरियलिटी करके वर्ड रहता है कि इस चीज़ की मटेरियलिटी कितना है, वो कितना डैमेज दे सकती है, वो आपको फाइंड करना यहाँ पे आना चाहिए। क्योंकि अगर देखा जाए तो नेगेटिव न्यूज़ इससे पहले HDFC बैंक में भी आया था कि HDFC बैंक में फ्रॉड हुआ है करके, पुरानी न्यूज़ है, फिर भी HDFC बैंक टॉप पे, क्योंकि वो उसका इंपॉर्टेंस अगर देखा जाए तो इतना बड़ा नहीं था। बजाज फाइनेंस में भी आप लोगों ने देखा है कि फ्रॉड से रिलेटेड छोटे-मोटे चीज़ें आती रहती है, बट जैसे मैंने कहा कि उसकी मटेरियलिटी ओवरऑल अगर हम लोग बात करें, बजाज फाइनेंस वो केस भी हार गया तो कितना फ़र्क पड़ेगा, 10 लाख, 20 लाख, 1.5 लाख करोड़ की कंपनी है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए कि ये जो न्यूज़ आती है किसी भी कंपनी से रिलेटेड, चाहे पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, वो कितने हद तक उस कंपनी को डैमेज कर सकती है, इंपैक्ट कर सकती है, इसका कैलकुलेशन आप लोगों को यहाँ पे प्रॉपरली आना चाहिए। तो ये वीडियो देखने के बाद ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि आप लोगों को क्या लगता है कि यहाँ पे ये जो न्यूज़ है कि ये जो झटका RELIANCE इंडस्ट्री को ज़रूर मिला है, ऐसा हम लोग नहीं, नहीं बोल सकते, तो उसका इंपैक्ट RELIANCE इंडस्ट्री के ऊपर कितना रहेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, न्यूज़ के ऊपर डायरेक्टली आ जाते हैं। बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा, जैसे कि Stock Market Classes इस चैनल के ऊपर कल साढ़े दस बजे एक वीडियो आ जाएगा। आप सभी लोगों को पता है सैटरडे के दिन कुछ ना कुछ सिखाने की कोशिश करता हूँ। सो इस वीडियो का लिंक, चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो इसको भी सब्सक्राइब करके रिमाइंडर में ऐड करके रख लेना। एंड लेटेस्ट वीडियो भी आप देख सकते हैं, दो वीडियो आ चुके हैं। IRCTC भी, भी इतनी अचानक तेज़ी क्यों आई, तो इससे रिलेटेड भी वीडियो यहाँ पे आ चुका है। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे आज के दिन RELIANCE इंडस्ट्री का परफॉर्मेंस, तो सोलह रुपये डाउन है, इतनी कोई बड़ी गिरावट तो नहीं है, बट स्टिल जो न्यूज़ है वो तो इंपॉर्टेंट ही है। सो अगर आप लोग देखोगे इसके जो कॉम्पिटिटर है, एंड कॉम्पिटिटर कौन सा है, एक है AIRTEL के बारे में अगर हम लोग बात करें तो AIRTEL आज हम लोग को तीन परसेंट भागते हुए देखने को मिल रहा है, जहाँ पे RELIANCE इंडस्ट्री लाल निशान में चल रहा है। एंड इनका और एक कॉम्पिटिटर है जिसका नाम है VODAFONE IDEA, वो भी लगभग दो परसेंट में डाउन है। मतलब ये तीन कॉम्पिटिटर की अगर हम लोग बात करें एक दूसरे के साथ जो फाइट करते हैं, सिर्फ और सिर्फ AIRTEL में हम लोग को यहाँ पे हरा निशान देखने को मिल रहा है, एंड वो भी अच्छा खासा तीन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स। एंड बाकी दो कंपनीज में हम लोग को यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। सो ये न्यूज़ भी दोस्तों उसी से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिल रही है।
सो दोस्तों हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ पे जो डेटा सामने आ जाता है, इस वक्त सितंबर मंथ का डेटा यहाँ पे सामने आ चुका है यूज़र्स का, कि यहाँ पे कौन से कंपनीज को सबसे ज़्यादा नए सब्सक्राइबर मिल चुके हैं, नए कस्टमर मिल चुके हैं। सो दोस्तों इस वक्त का जो डेटा है वो डिफरेंट है। इस वक्त जो नंबर, इस वक्त जो बाजी मारी है वो भारती AIRTEL में मारी है इस वक्त, मतलब ये डेटा हमेशा लेट आता है, तो सितंबर मंथ का डेटा ट्राई ने अभी यहाँ पे क्या कर दिया है, पब्लिश कर दिया है। सो आप देख सकते हैं Bharti Airtel was the biggest gainer in the terms of user in September with 3.8 million subscriber additions. मतलब ये नए कस्टमर इनको मिल चुके हैं, कितने, 3.8 मिलियन। सो डेफिनेटली ये डेटा है वो मेरा नहीं है, ऑफिशियली जो रेगुलेटरी है हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं किससे रिलेटेड, टेलीकॉम की, तो उन्होंने ये डेटा पब्लिश किया है। सो भारती AIRTEL के 3.8 है, तो JIO के कितने, तो वो भी देख लेते हैं। सो दोस्तों JIO की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, सो ट्राई ने जो डेटा यहाँ पे दिया है, JIO ने इस वक्त मात्र 1.5 मिलियन ही यूजर्स यहाँ पे क्या किए, ऐड किए हैं। सो भारती AIRTEL आप देख सकते हैं 3.8 एंड JIO 1.5, मतलब इसको डबल भी करोगे तो 3 मिलियंस होते हैं, बट भारती AIRTEL 3.8 मतलब मोर देन डबल यहाँ पे जो नए सब्सक्राइबर किसने ऐड किए, तो भारती AIRTEL ने यहाँ पे ऐड करते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड इसीलिए RELIANCE JIO के बदले आज RELIANCE इंडस्ट्री का शेयर में हम लोग को अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला है। सो दोस्तों ऑब्वियसली VODAFONE IDEA की भी बात होगी, तो VODAFONE IDEA ने यहाँ पे कोई भी कस्टमर ऐड नहीं किया। इनफैक्ट हम कह सकते हैं उनका जो डैमेज वाला पार्ट है वो कंटिन्यू होते हुए देखने को मिल रहा है, मतलब they are still losing the subscribers. And अगर हम लोग बात करें Vodafone Idea lost 4.6 million subscriber in the month, in the month मतलब सितंबर की बात हो रही है। बीएसएनएल की अगर हम लोग बात करें तो लगभग 78,000 न्यू यूजर्स उनको यहाँ पे मिल चुके हैं। सो डेफिनेटली दोस्तों ये न्यूज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हम लोग थोड़ा सा और आगे जाएंगे, जहाँ पे हम लोगों को देखने को मिलेगा कि वायरलेस सब्सक्राइबर बेस यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो JIO के पास लगभग 404.1 मिलियन यहाँ पे सब्सक्राइबर्स है। किससे रिलेटेड, वायरलेस की मैं बात कर रहा हूँ। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें AIRTEL की तो लगभग 326.6 मिलियन है। एंड अगर VODAFONE IDEA की बात करें तो 295.5 मिलियन है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं वायरलेस में RELIANCE JIO ही आगे है एंड बाकी चीज़ों में ही RELIANCE JIO ही आगे देखने को मिल रहा है। बट जो सितंबर मंथ का डेटा था उसमें हम लोगों को भारती AIRTEL ने जो जंप दिखाई है वो बहुत ही मैसिव जंप है, मतलब कॉम्पिटिटर से मतलब डबल से भी ज़्यादा। तो इसी के कारण वो 3% ऐसे ही नहीं भागे, उसके पीछे का जो लॉजिक है, वजह है, वो मैं आपके सामने यहाँ पे पेश कर रहा हूँ। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि अगर हम लोग बात करें तो मार्केट शेयर की, सो मार्केट शेयर कितना है, JIO की लगभग 35% की मार्केट शेयर है। AIRTEL की बात करें तो 28.4% है एंड VODAFONE IDEA की बात करें तो 25.7% का मार्केट शेयर है अगर हम लोग वायरलेस की भी बात करें तो। सो अभी भी अगर देखा जाए तो इसीलिए बार-बार जो बोलते हैं ना VODAFONE IDEA के जो कस्टमर लूज हो रहे तो वो जाएंगे कहाँ, तो दो ही ऑप्शन है। अगर बड़े ऑप्शन देखा जाए तो और भी छोटे-छोटे ऑप्शन अवेलेबल है, बट बड़े ऑप्शन का है JIO एंड AIRTEL, सिर्फ ये दो ऑप्शन है। एंड इसीलिए ये दोनों पूरी तरीके से ताकत लगा रहे हैं कि सब्सक्राइबर उनके और यहाँ पे अट्रैक्टिवली यहाँ पे आना चाहिए। इसीलिए तो इतने सारे एड्स हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं, अलग-अलग डेटा देने की बात करें, जो भी प्लान रहेगा प्रीपेड आपका कंटिन्यू रोलिंग बैक यहाँ पे होने, रोल ओवर होने की यहाँ पे बात करें तो ये सारा खेल उसी से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग ब्रॉडबैंड की यहाँ पे बात करें सब्सक्राइबर, तो वो ग्रो होते हुए देखने को मिल रहा है कितना, तो लगभग आप लोग यहाँ पे कह सकते हैं टोटली अगर हम लोग बात करें तो उसमें से परसेंटेज वाइज JIO के पास है लगभग 56%, AIRTEL के पास है लगभग 23% एंड VODAFONE IDEA के पास है लगभग सोलह, साढ़े सोलह परसेंट। सो हम लोग कह सकते हैं कि इधर भी JIO का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, इनफैक्ट AIRTEL से डबल ही देखने को मिल रहा है। बट दोस्तों आप लोग देख सकते हैं नेट यूज़र एडिशन, मतलब यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि कितने नए यहाँ पे लोग आ चुके हैं। ये जो डेटा आपके सामने यहाँ पे रखा गया है वो आप लोग कह सकते हैं यहाँ पे सोर्स ट्राई नहीं यहाँ पे ये डेटा पब्लिश कर लिया है। सो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ब्लू नंबर्स आपको देखने को मिल रहे हैं वो है RELIANCE JIO. सो पिछले चार मंथ में, कब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, चारों मंथ में आप लोगों को यहाँ पे ऐड होते हुए देखने को मिल रहा है ब्लू इसमें RELIANCE JIO. जो हरा निशान है वो VODAFONE IDEA है जो कि माइनस में था मार्च में भी, अप्रैल में, मई में भी, जून में भी। उसी के साथ साथ AIRTEL भी अगर आप ग्रे इसमें देखोगे बार, वो AIRTEL का बार है, वो भी हम लोगों को पिछले इसमें मार्च से लेके जून तक ये चारों महीने में सिर्फ और सिर्फ JIO को फ़ायदा हुआ है। बट उसके बाद अगर आप लोग देखोगे कब से, यहाँ पे आप ध्या-, बहुत ही ध्यान से देख लेना, जुलाई मंथ से। सो जुलाई मंथ में अगर हम लोग देखेंगे तो तीनों में अच्छे खासे एडिशन होते हुए देखने को मिल रहा है। अगेन अगस्त की बात करें तो VODAFONE IDEA minus one point two में जाते हुए देखने को मिल रहा है। एंड इस वक्त की भी बात करें तो minus four point seven obviously million यहाँ पे यूजर्स की बात हो रही है जो कि VODAFONE IDEA लूज करते हुए देखने को मिल रहा है। बट हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे जो AIRTEL है वो अच्छी तरीके से कस्टमर गेन करते हुए देखने को मिल रहा है। एंड ये चीज़ अगर हम लोग कंपेयर करके देखें तो ये सेकेंड टाइम हम लोग को होते हुए देखने को मिल रहा है, क्योंकि लास्ट टाइम भी 2.9 था AIRTEL ने कस्टमर अपने पास गेन किए थे। एंड JIO की बात करें तो ओनली 1.9 था। इस वक्त की बात करें तो 3.8 है एंड यहाँ पे JIO देख सकते हैं मात्र 1.5 है। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे AIRTEL अच्छे तरीके से जो VODAFONE IDEA के कस्टमर जा रहे हैं, हम लोग बोल सकते हैं कि मैक्सिमम AIRTEL वो कस्टमर को अपने पास अट्रैक्ट करते वक्त हम लोग को सफल होते हुए देखने को मिल रहे हैं। उसी के साथ साथ अगर आप लोग देखोगे वायरलेस सेगमेंट भी है, तो वहाँ पे भी अगर हम लोग बात करेंगे तो जो JIO के कस्टमर्स है वो कितने गेन हो चुके हैं, लगभग 3 लाख से भी ज़्यादा वो एडिशन होते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड अगर AIRTEL की बात करें तो यहाँ पे हम लोग को सिर्फ 66,000 के आसपास, ऑब्वियसली मिलियंस की बात है, वो यहाँ पे देखने को मिल चुके हैं। उसी के साथ साथ JIO के वायरलेस बेस्ड नाउ की अगर हम लोग बात करें तो टोटली 2.1 मिलियन यूज़र है, जहाँ पे AIRTEL की अगर हम लोग बात करें तो लगभग डबल है, 4.4 मिलियन। सो JIO एंड AIRTEL में ही हम लोगों को मैक्सिमम कंपटीशन यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो डेफिनेटली अगर AIRTEL यहाँ पे ज़्यादा कस्टमर गेन करता है सो RELIANCE JIO को मतलब ही RELIANCE इंडस्ट्री के शेयर में हम लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे नेगेटिविटी देखना एक बहुत ही लाजमी सी बात है, जो कि आज के दिन भी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला है।
और दोस्तों इसी के कारण आप लोग अभी चार्ट पैटर्न को वापस एक बार रिव्यू करोगे तो RELIANCE देख सकते हो, ज़्यादा बड़ी गिरावट नहीं है, बट लाल निशान में AIRTEL इसी न्यूज़ के कारण हम कह सकते हैं लगभग तीन परसेंट से ज़्यादा का तेज़ है। एंड VODAFONE IDEA तो ऑब्वियसली नेगेटिव रहना ही चाहिए, दो परसेंट की गिरावट यहाँ पे साफ झलकते हुए देखने को मिल रही है। सो VODAFONE IDEA के लिए तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि इनको ड्यूज़ भी पे करने हैं, उसी के साथ साथ जो माइनस इनकी जो प्रॉफिटेबिलिटी भी है, मतलब लॉस में चल रही है, उसमें भी कंपनी को बाहर निकालना है। उसी के साथ साथ जो शेयर होल्डर्स ने इनके ऊपर भरोसा दिखाया है तो उनको भी यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी कमा के देनी है। सो बहुत ही ये एक टफ टास्क VODAFONE IDEA के ऊपर है, जो कि उससे फिलहाल हम लोग को वो जूझते हुए देखने को मिल रही है। सो इसीलिए यहाँ पे आप देख सकते हो कि भारती AIRTEL के टारगेट बहुत बड़े-बड़े दिग्गज ब्रोकर है, जैसे कि मोतीलाल ओसवाल ने भी बीच में 600 के आसपास के टारगेट यहाँ पे दिए थे। सो यही कारण है दोस्तों कि AIRTEL लगातार दो पिछले मंथ से यहाँ पे अच्छी तरीके से नए कस्टमर को अपनी ओर आकर्षित कर पा रहे हैं एंड इसीलिए JIO में हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि कम कस्टमर जाते हुए देखने को मिल रहे हैं। सो आप सभी लोग पता है कि कोई भी शेयर में हम लोग को अगर ऑलरेडी प्रेशर देखने को मिलता है तो ऐसी भी न्यूज़ अगर कोई नेगेटिव आ जाती है तो वो और एडिशन यहाँ पे गिरावट में दर्ज करवा देती है। बट जैसे मैंने आप लोगों को वीडियो की शुरुआत में ही बताया, कंसेप्ट ऑफ मटेरियलिटी, मतलब क्या इससे RELIANCE इंडस्ट्री ही खत्म हो जाएगी, मतलब JIO बर्बाद हो जाएगा, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। अगर आप ग्राफ को ध्यान से देखते हो तो लगभग चार मंथ में JIO ने इतने कस्टमर ऑलरेडी अट्रैक्ट करके रखे हुए, सो ऑब्वियसली उनके पास बहुत बड़ा कस्टमर बेस ऑलरेडी यहाँ पे आ चुका है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि न्यूज़ नेगेटिव तो ज़रूर है, बट इसका अर्थ ये नहीं होता है कि कंपनी ख़राब हो गई, बर्बाद हो गई, जो कि आप लोगों को ये कंसेप्ट यहाँ पे समझ में आना चाहिए। तो इसलिए मैंने आप लोगों को कहा है कि आप भी कमेंट सेक्शन में इसके बारे में मुझे ज़रूर यहाँ पे बता सकते हो। सो वीडियो को क्लोज करने से पहले एक बार हम लोग यहाँ पे गो थ्रू कर लेते हैं कि इनका आज के दिन का परफॉर्मेंस कैसे रहा। तो RELIANCE इंडस्ट्री जहाँ पे गिरावट हो रही है दो हज़ार के नीचे, बहुत सारे एक्सपर्ट ने कह दिया कि जितना हो सके खरीद लो करके। फोर्टी फोर परसेंट की डिलीवरीज आज भी हम लोग को देखने को मिल रही है एंड ऑब्वियसली RELIANCE जितना गिरेगा, जितना और नीचे गिरेगा और परसेंटेज बढ़ेंगे। AIRTEL की बात करें तो लगभग साढ़े तेईस परसेंट की डिलीवरीज है एंड VODAFONE IDEA की बात करें तो लगभग थर्टी सिक्स परसेंट के आसपास डिलीवरी देखने को मिल रही है। सो, यही कहना चाहूँगा जिनके पास भी RELIANCE इंडस्ट्री है, मुझे नहीं लगता कि आप लोगों ने कोई डरने की जरूरत है, बिंदास आप लोग होल्ड कर सकते हो। RELIANCE इंडस्ट्री में जितनी भी गिरावट होती है आप लोग यहाँ पे बाय ऑन डिप्स लगा के आराम से यहाँ पे जितना हो सके एक्युमुलेट कर सकते हो। लमसम बिल्कुल भी मत लगा लेना, क्योंकि हम लोगों को नहीं पता है कि फ्यूचर में क्या होगा, राइट। सऊदी अरामको की डील पकड़ के चलिए कि नहीं होती है। अरामको के साथ साथ अमेजॉन के साथ भी जो केस चल रहा है फ्यूचर रिटेल का, सपोज अमेजॉन जीत जाता है, नहीं होता है कि बिग बाजार उनको नहीं मिलता है, पकड़ लो दोनों नेगेटिव न्यूज़, तो RELIANCE इंडस्ट्री जरूर नीचे आएगा, बट वो खरीदारी की अपॉर्चुनिटी रहेगी, क्योंकि ये दो चीज़ें नहीं होती तो इसका अर्थ ये नहीं कि वो कंपनियां बर्बाद हो गई RELIANCE इंडस्ट्री, वो ज़रूर उनके पास ऑप्शन ए नहीं तो ऑप्शन बी के रास्ते से वो जाना शुरू करेंगे।
वक्त लग सकता है कि जो लेवल वो टच करने वाले थे, फॉर एग्जांपल 3000, 4000, 5000, वो, वो उसका अचीव ज़रूर करेंगे, बट उसके लिए 6 महीना एक्स्ट्रा लग जाएगा, 7 महीना लग जाएगा, बस इतना ही फ़र्क यहाँ पे पड़ सकता है। सो मुझे नहीं लगता कि कोई पैनिक की सिचुएशन यहाँ पे आप लोगों ने क्रिएट करनी चाहिए। सो डेफिनेटली आप लोग इनके शेयर को अगर आपके पास रहेंगे तो इनको होल्ड करके चल सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो जरूर इसको लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों। We will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।